देखो नाइन चेक्टर 19 कॉस्टिन नम्बर वान ड्रो असर्कल ओफ इस थी सेंटिमेटर एंड मार्का पॉइंट पी अट डिस्टैंस ओ फाइव सेंटिमेटर फ्रॉम दा सेंटर ओफ ए सर्कल एंड ड्रो टू टैंड पी बीड तू दा सर्कल तू दा गिवन सर्कल और और तो सबसे पहले आप ने ठी सेंटिमेटर एक सर्कल ड्रोव करना है तो कमपस को सकती है यसे ने मिचल तो ड्रो अलट में एक सर्कल ड्रोव करना है पर गेए कर जाग लिए ठीक है यह आपने एक सर्कल रहा कर लेना ठीक है अब आपको next mark a point p at a distance of five centimeter ठीक है from the center of circle circle के center से five centimeter distance पर point लेना आपने ठीक है किसी भी direction में आप ले सकते हो ठीक है मैं इस direction ले रहा हूं ठीक है five centimeter distance पर यह आपने point ले लिया ठीक है यह कहा है p point ओके यह आपके पास distance कितना ओपी ओपी is five centimeter ठीक है ओपी कितना आपके पास five centimeter यह एक्स्ट चला गया ठीक है next draw two tangents देखो मैं आपको बताया था अगर आपे tangent ड्रो करनी है circle पर तो हम क्या करेंगे external point से external point से tangent draw करनी है तो हम क्या करेंगे op को join करके इसका perpendicular bisector draw करेंगे से पहले तो सबसे पहले perpendicular bisector draw कर लो ठीक है op का ठीक है op का perpendicular bisector यहां रखो o point पे और यहां से cut कर लो ठीक है जहां यह cut कर रहे ने मिला लो points को तो यह आपके पास के बन गया perpendicular bisector ठीक है माल लिया हमने यह perpendicular bisector जो है यह add point q पर cut कर रहे है ठीक है तो next step था ठीक है कि q को आप as a center लोगे या o तक compass को open कर लो ठीक है या p point तक compass को open कर लो ठीक है कोई फरक नहीं पड़ेगा o point तक compass को open कर लो या p point तक compass को open आपने कर लेना है ठीक है और एक circle draw कर लेना है ठीक है circle draw कर लो ठीक है यह जो आपके पास circle बनेगा ठीक है अब यह जो cut कर रहा है given circle को यह point add point a and add point b ठीक है आपने इन points को मिला लेना है join pa ठीक है तो आपके पास pa and pb are the required tenders अब आपके पूछे आप से इनकी length measure कर नहीं length measure कर लो length इनकी length आ रही आपके पास four centimeter ठीक है दाइमेटर दीए 9 cm तो रिडिस किना जागा 4.5 cm सेम कोश्चन ऐसे ही करना आपने हो ठीक है आज़ा question number 3rd ठीक है draw a circle of radius 5 cm and draw two tangents to this circle so that the angle between the tangents is 45 degree तो सबसे पहले तो हमें एक रफ फिगर बना लेते हैं ठीक है एक अगरा figure बना रहा हूं मैं ठीक है यह वहने draw a circle ठीक है आफ रडिस 5 cm ठीक है यह आपने circle ड्रोकल इसका रडिस कितना है 5 cm draw two tangents to the circle ठीक है हाँ हमें पता है कि अगर हमने external point से circle पर tangent ड्रो करनी है ठीक है क्योंकि लिखा है देखो tangent लिखा है so that the angle between the tangent देखो angle between the tangent ठीक है यह 45 डिए इसका मतलब है कि आपके बाद tangent बाहर कट करेंगे तब ही possible है तो मालो यह रा figure आपने दो टेंजर्स बना लिए ठीक है और हमें पता tangent कैसे बनाते हैं ठीक है पर tangent बनाने हमें कोई problem नहीं है पर हमें यह point नहीं ही पता है कि यह point P है कहां ठीक है तो इस P point की हमने construction करनी वह कैसे करेंगे ठीक है हमें यह angle दिया 45 degree okay ठीक है O से इस A point को और B point को join कर लो ठीक है यह rough construction है ठीक है यह 90 degree होता है यह 90 degree होता है ठीक है यह angle थो हम construct नहीं कर सकते हैं direct हमें P point ही नहीं पता है ठीक है तो देखो आपके पास A O B P जो है quadilator बन रही है तो इसमें आपके पास angle A plus angle B plus angle O plus angle P का सम किन नहीं होगा 360 degree तो देखो यह 90 degree यह 90 ठीक है और angle P is 45 degree 90 degree plus 90 degree plus angle O plus 45 degree is equal to 360 degree ओके तो देखो कितना आगे 90 180 ठीक है तो 180 यह मैंस कि तो angle O R में पास 135 degree यानि कि हमें यहां पर 135 यह 35 degree यह एंगल कंस्टक्ट करना पड़ेगा ठीक है दो को 135 डिग्री यह एंगल कंस्टक्ट करना का दो दरीके हैं देख लो अगर आपके पास यह स्टेट लाइन है यहां पर 135 डिग्री यह नाना आपने तो सबसे पहले आप के करोगे 90 डिग्री ठीक है 90 और 180 ठीक है 90 और 180 का बाई सेक्टर बनाओगे तो आपके पास 135 डिग्री यह एंगल बनेगा ठीक है ओके दूसरा मैथर क्या है ठीक है चलो हम यहां पर करते हैं फिर में आपको बजाता हूं साथ साथ में ठीक है देखो सबसे पहले तो हम एक सरकल ड्रॉख करेंगे जिसकर रेड़िस इतना है फाइव सेंटिमेटर अधिक है मैं इस पर कंस्टर्क्ट कर रहा हूं तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे ठीक है फाइव सैंटिमेटर कंपस उपट ओपन करके एक सर्कल ड्रोग लेंगे ठीक है कि अगर लिया है यह आगए आपके पास सेंटर हो तो देखो आपने क्या करना है ठीक है डायमेटर ड्रोग कर लो सबसे पहले एक ठीक है जहां हम एंगल बना सकें हम एक संटर पर बनाना है 135 ऑपनाना है तो अब देखो दो मैथ अगल बनाना है ठीक है अकूछ औफ आपको पता है अगर वो नहीं पता है ठीक है अगर बनाना हो तुछ कूछ और देखा त्वानचा रो more ठीक है मैं आपको बता दूँ यह सरकल है ठीक है यह मैंने ऐसे डायमेटर बना लिया ठीक है तो यहां पर मैं क्या करूँगा 190 बनाऊंगा पहले ठीक है 90 बनाके इस 90 और 180 का हाफ करूँगा तो यह ठीक है तो यह मेरे पास के बन जाएगा 135 डिगरी एंगल ठीक है अब दूसरा मैंतर देखो देखो अगर 135 नहीं आता है आपको यह तो पता है अगर यह 135 है तो यह वाला एंगल कितना होगा बड़ा फिग्र ना आता हूं ठीक है देखो यह अगर 135 डिगरी है तो यह कितना होगा 45 डिग्री ठीक है या तो यह फिर फिर फॉर्टी फ़र्टी फटी फाइव दिग्री अंगल बना रहा हूं ओव पाइंट पे 45 डिगरी अंगल बनाने के लिए 90 डिगरी अंगल बनाना पड़ेगा पहले आपको सबसे पहले तो compass में ये points को equal कर लो नहीं तो otherwise आपका अंगल 90 डिगरी बनेगा ही नहीं ठीक है और सारा question अगलत हो जाएगा ठीक है ओके सबसे पहले हम क्या करेंगे 45 डिगरी अंगल 90 डिगरी अंगल बना लेंगे टीक है कि ओपाइंट पर 90 डिगरी बना लूँ है ठीक है कि यह यहां पर रखो और ठीक है यह देखो 90 बन गया ठीक है अब मैं के करो 90 और इसका Half कर्रहा हो ये फॉर्टी फाफ डिगरी अंगल बना रहाई है कि आप तो बहुत है आप सोच लोंगे ना दो बनेंगे यह दो बना लो ना दो ना दो त्यक है यानि कि यह एंगहरो कि honestly आगे में आ था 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 कि यहuckle्ट ह। फिर मिफ़ए यह आपकर आपके पास था था तुम यहां पर इस पॉइंट पर जो यह एंगल बनेगा इसateurs पॉइंट पर बनेगा वह कितना ओगा इस point पर जो angle बनेगा वो कितना होगा 90 degree क्योंकि radius और tangent आपस में perpendicular होते हैं यानि कि यह जो point touch कर रहे हैं अब 135 degree वाल लाइन के साथ इन दोनों points पर हमें क्या बनाना पड़ेगा 90 degree का angle बनाना पड़ेगा यानि कि किस-किस point पर हमें let this point is A and this point is B तो हमें A point और B point पर 90 degree का angle बनाना पड़ेगा ठीक है आजाओ ठीक है यहाँ पर पहले मैं 90 degree का angle बना लेता हूँ ओके ठीक है यहाँ 90 का बन जाएगा वैसे आपने B point पर 90 degree का angle बना लेना ठीक है ओके ठीक है अब देखो इस B point और इसे मिला लो ठीक है और इस A point को और इसका 90 degree का पर्यूश से कर दो इस A पर्यूश कर दो ठीक है ठीक है अब इसे भी प्रूश कर दो जा जहां यह cut करेंगे ठीक है जहां यह cut करेंगे ठीक है वो point कोगा आपके पास P point और यह आप angle measure करके देख लो यह आपके पास 45 degree angle ही बनेगा ठीक है तो यह इसकी construction थी draw a circle of it is 5 cm and draw two tangents to this circle so that the angle between them angle between them two tangents P A and P B are two tangents and angle between them is 45 degree ओके यह इसकी construction है ठीक है देखो next question आपके पास using ruler and compass only constructed triangle ABC ठीक है having given BC 7 cm AB minus AC is 1 cm and angle ABC is 45 देखो यह rough figure ABC triangle बनेगी आपके पास मान लो यह ABC triangle बन रही है यह ABC पहले rough figure angle यह 45 degree ठीक है BC 7 cm and AB minus AC यह AB और यह AC ठीक है अगर यह आप compass रखो ठीक है यानि कि मान लो यह के आपके पास ठीक है यह आ रहा है यह ठीक है यानि कि इस AB में से AC माइंस करते है यानि कितना असा पार्ट that this point is B ठीक है तो वो 1 cm बच रहा है यानि कि यह 1 cm बचेगा ठीक है यह हमारे पास फ़हले figure में given दिया है तो आज हो सबसे पहले हम सबसे construction कर लेते हैं ठीक है सबसे पहले है कि आपको BC ठीक है सबसे फ़हले तो BC लो ठीक है देखो BC में ठीक है BC 7 cm ठीक है अब देखो नेक्स्ट है कि एंगल बी इस 45 डिगरी तो बी पैंट पर आप 45 डिगरी एंगल कंस्ट कर लो सबसे पहले ठीक है कमपस ओपन खरो बी पैंट पर रखो और 45 डिगरी का आपको एंगल बनाना है ठीक है तो सबसे पहले आपको 90 डिगरी का एंगल बनाना पड़ेगा ठीक है तो पहले 90 डिगरी का एंगल कंस्ट कर लो ठीक है उसके बाद आपके पास 45 डिगरी के अंगल बनेगा ठीक है जोईन कर लो इसे 90 डिगरी के अंगल बन गया ओके नौ 45 ठीक है एक कमपस यहां रखो एक आरक लगा लो अपनी मज़ी हाफ जाद ओपन करके और दूस्ती बाइक कमपस यहां रखो ठीक है और यहां से आरक लगा लो ठीक है जहां यह कट कर रहे है इसे मिला लो ठीक है मिला लिया ओके अब एपट कहाएगा हमें नहीं पता ठीक है लेकिन मैंने अभी आपको बताया था ठीक है अगे अब मैनेस एसी इस वन सेंटिमेटर यहां से यहां तक कर दिस्टेंस वाल ठीक है तो यहां 1 cm distance ले लो ठीक है यह आ जाएगा 1 cm let this point is D now join CD आपने CD point को join करना है ठीक है join कर लिया ठीक है शाहिए फोर इसे गलत हो गया यह ऐसे मिलेगा चलो कोई ठीक है अब आपने के करना है CD line का perpendicular bisector किस line का CD line ठीक है CD line का perpendicular bisector draw करना ठीक है perpendicular bisector draw कर लो line CD का एक बाद C पर रखी compass एक बाद D point पर आपने compass रखी और arc लगा लिए ठीक है तो यह CD point का perpendicular bisector बन चुका है ठीक है अब यह bisector जहां cut करेगा यह जो जहां cut कर रहे this point is A ठीक है join कर दो C point को तो यह आपके पास required triangle बनेगी A, B, C ठीक है यह आपके पास के बनेगी required triangle A, B, C ठीक है यह जो A, D, A, C की length है वही A, D की length है ठीक है ओके यह तो measure करना measure कर लो ठीक है अगर यह आपके पास 5.4 आ रहा है ठीक है तो यह 6.4 आ जीए आपके पास यह आपके पास यह 6.4 आ रहा है यानिकी A, B, minus A, C is 1 cm तो आपने यह construction ठीक है ठीक है तो A, B, C is the required triangle ठीक है फर्स्ट पार्ट हो गया आपका नो second is inscribed circle बनाना आपने इसमें तो कोई problem नहीं है inscribed circle बनाने के लिए हमें किनी दो angle का bisector में पढ़ता है ठीक है तो मैं एक angle C और angle B का bisector में बेता हूँ ठीक है यह आगे आपके पास angle C ठीक है angle C का bisector ठीक है तो यह angle C का bisector draw कर लो this is the bisector of angle C ठीक है maybe थोड़ से यहाँ से जाएगा and angle B का bisector draw कर लो ठीक है एंगल बी का बाई सेक्टर आप ड्रो कर लो ठीक है तो यह जो थी कंपस ठीक है हाव दाद ओपन की हार के लगा ली अब यहां रखो और यह कट कर लो ठीक है देखो एंगल बी का भी बाई सेक्टर बन गे है ठीक है जहां यह कट कर रहे है यह आपके पास कोगा सेंटर ओ ठीक है अब आपने इस ओ पाइंट से परपेंडिलर ड्रो करना है बी सी पर तो आपको मैंने बताया था ओ पाइंट पर कंपस को रखो ठीक है अब आपको यहां पर कंपस रखनी है और ऐसे लगा लो आर्क हाफ ज़दा ओपन करके और यहां रखो कंपस और यहां आर्क लालो तो यह जो आर्क कट कर रही है यह कर रही है कट यहां इस पाइंट पर इसे जोईन कर लो तो यह प्रेंडियूबल ड्रो गया तो आपने इस पाइंट तक यह जो पाइंट आ गया let this point is P O P तक कंपस को ओपन करना है तीक है यहां पर compass रखो and op तक open कर लो ठीक है maybe मैं फोर से गल्द बन रहा है यहां तो ठीक आ रहा है यहां बाहर क्यों जा रहा है आपके पास point अगर यह है ठीक है ठीक है ठीक है इस पाइंट ठीक है यहां पीपाइंट अगर को ओपन करेंगे और हम एक circle ड्रॉव कर लेंगे ठीक है ठीक है आप तो ध्यान रखने है यह circle अंदर आएगा ठीक है मेबी यहां पर थोड़ सी compass चोटी बड़ी होगी या तो फिर यह थोड़ सापका गल्त बन गया है ठीक है otherwise यह circle बनेगा आपका बिल्कूल अंदर बनेगा ठीक है तो यह इसकी construction थी ओके क्वेआ पंदर रावी क्वेशन गऴी